आज के वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइब वायलेस निक बैंड को लेकर जो 2021 में मेरे हिसाब से बेस्ट है अभी तक का इन सभी ब्लुटूथ यह फोन्स का प्राइस छे सो से देरहाजार रुपई के अंदर है सो देख लेते है इस वीडियो में वो तॉप फाइब नेक बैंड हलो गाइस विल्कम टॉप टॉप फाइब यू ब्लुटूथ नेक बैंड जैसे पीट्रॉन तंजेंट बीच विंग्स एलवेट बोट रॉकर्स 205 वर्शन 2 मीवी कोला 2A और 2B बोट रॉकर्स 255 प्रोप्ल बोट रॉकर्स 330 पीट्रॉन टैंजेंट इफो बोल्ट ऑडियो एक्सवन एर टीजो नेक बैंड रेल्मी बर्ड्स वाइलेस्टू नियो और बोट रॉकर्स 375 इतने सारे यह फोन में से बेस्ट फाइब यह फोन मैंने चूस किया है तो परफाउमेंस के हिसाब से मैंने य रिलीज हुआ एक गुट् क्कॉलिक चीप कोउस्ट निक बैंड है ओवराल बोडी में गुट् क्क्वालिटी प्लास्टिक मिल जाता है और यहंबर्स में में मेटल और प्लास्टिक कॉम्imaieशन के साथ मैंने कि मिल जाता है Price wise call quality इस neckband में clear मिल जाता है noise reduction power average है बट इस price में call quality indoor use के लिए अच्छा मिल जाता है Advanced Bluetooth version से functional button response एक से 2 second में ही मिल जाता है और gaming में smartphone के लिए audio response भी अच्छा मिलता है PC में gaming के लिए ये neckband उतना बढ़िया नहीं है इस neckband में protection भी अच्छा मिल जाता है और ear grip अच्छे रहने के साथ gym के लिए भी sweat resistant power भी अच्छा मिल जाता है Price wise battery capacity भी अच्छा मिल जाता है P-tron tangent EVO neckband में 165 mAh बैटरी से 50-70% volume में करीब 12 घंटे और full volume में 8-9 घंटे playtime मिल जाता है Charging port micro USB है तो full charge होने के लिए ये neckband 2-5 घंटे समय लेता है Music के लिए bass rate काफी अच्छा है और उसके साथ triple rate भी लगबग balanced रहता है Extra bass earphone नहीं है बट price wise quality output मिल जाता है Audio loud रहने के साथ 70-80% volume is neckband के लिए suitable है Full volume में कभे-कभा sound distortion रहता है flat songs के लिए 70-80% volume में sound loud भी रहता है और balanced sound भी अच्छा मिल जाता है सो अंडर 800 यह एक good deal है नंबर चार पर बोल्ट आडियो प्रोबेस एक्सवान एयर निक बैंड एसी अफोन का लुक बहुत ही stylish है निक बैंड में सॉफ्ट सिलिकॉन मैट्रियल के साथ बैटरी सेग्मेंट में प्लास्टिक मिल जाता है और थार्मप्लास्टिक टाइप वायर के साथ 60-degree curved good quality earbuds देखने को मिलता है curved earbuds gym jogging के लिए अच्छा ear grip देता है functional button response इस neckband में भी एक से दो सेकेंड है Bluetooth range 35 feet तक easily मिल जाता है smartphone gaming के लिए ये neckband average है बट PC के लिए below the average है microphone response इससे अच्छा Petron tangent Evo में मिल जाता है so call quality bolt X1 ear में जादा अच्छा नहीं है ये neckband मेरे list में इसके sound quality के वज़ा से है इस neckband में balanced sound quality impressive है और उसके साथ high bass track के लिए bass rate भी सही रहता है इससे stereo sound अच्छा मिल जाता है 80% volume इस neckband के लिए recommended है जिससे sound perfectly loud रहता है और sound leakage और distortion भी नहीं रहता है and 50-70% volume में 8-9 घंटे और 80% volume में 6-7 घंटे play time मिल जाता है so bolt audio x1 year purchase किया जा सकता है अगर आपका requirement अच्छा sound और great design है तो तीन नंबर पर है 1300-1500 रुपे के अंदर diesel wireless neckband यह realme का ही एक product है और realme link app को भी support करता है so design and quality इस neckband का premium looking है इसके भी neckband में soft silicone मिल जाता है battery segment में good quality plastic और earbuds में metal and plastic combination मिलता है इस earphone का earbuds fully functional है like oneplus bullets z oppo enco m31 इस earphone के earbuds detach and attach से earphone on off होता है functional button response super fast मिल जाता है end, music play, pause, track change यह सब के लिए button customization option realme link app के थुरू मिल जाता है advanced bluetooth version जैसे इस neckband के performance को smooth बनाता है उसी तरह smartphone gaming के लिए भी response अच्छा रहता है so smartphone gaming के लिए rarely 2 second sound delay रहता है but game mode on करके low latency के साथ zero sound delay मिलता है PC के लिए इस neckband से gaming performance average है but online streaming के लिए perfect है hence pre calls के लिए noise production power superb है so heavy noisy area में call quality average रहने पर भी indoor and little noisy areas के लिए call quality clear रहता है और ये neckband voice recording के लिए भी बढ़िया है lightweight neckband और perfect ear grip के कारण ये neckband भी gym jogging के लिए अच्छा choice रहेगा realme link app डीजो neckband के लिए एक important part है जो sound quality को भी maintain करता है इस app में तीन टाइप का output option मिल जाता है bright, bass boost plus और dynamic bright and bass boost plus से output मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आया है लेकिन dynamic mode पर डीजो neckband impressive sound deliver करता है इस mode पे quality punchy bass and balanced sound है crystal clear loud sound के साथ full volume में भी sound leakage और distortion नहीं रहता है so डीजो neckband 1500 के अंदर एक अच्छा choice है second position hold किया है boat rockers 330 या आप boat rockers 333 भी खरिच सकते है क्योंकि ये दोनों neckband सेम है सिर्फ model number और wire quality अलग है boat rockers 330 की quality बाकी चाह याफोन से best है इस याफोन का functional segment और earbuds completely metal का बना है और neckband में soft lightweight silicon मिल जाता है and design भी बहुत ही stylish है so overall quality के मामले में ये neckband सूपब है boat rockers 330 में भी functional button response सुपर फास्ट मिलता है advanced bluetooth version होने के कारण range भी 40 feet तक मिल जाता है smartphone gaming में इस neckband से भी response अच्छा मिल जाता है बट PC के लिए response average रहता है online streaming के लिए PC में इस neckband का performance बहुत ही अच्छा है boat rockers 330 में noise reduction power अच्छा है जिससे call quality clear मिल जाता है बोथ indoor and outdoor और calls के लिए double tap rerail feature भी quick काम करता है microphone response अच्छा रहने के कारण video call and voice recording के लिए ये headset सही है इस neckband के earburst में ear hook रहने के कारण ear grip भी अच्छा मिल जाता है और IPX5 certified होने के कारण gym के लिए sweat resistant power भी इस neckband में काफी अच्छा है 150 mAh बैटरी इस earphone को backup के मामले में powerful बनाता है जैसे 50 to 70% volume में 20 से 22 घंटे और full volume में करीब 15 घंटे backup मिलता है और इस neckband का charging time है 40 से 50 minute thanks to type C charging port and fast charging feature sound quality की बात करेंगे तो first of all ये एक extra base earphone है सो bass lovers के लिए ये perfect रहेगा लेकिन full volume पर कुछ device में sound distortion इस neckband से रहता है बट ये कोई big issue नहीं है क्योंकि 80% volume में भी ये headset enough loud रहता है और तभी sound distortion भी नहीं रहता है इसके साथ bass and treble combination भी अच्छा मिल जाता है सो high bass track के लिए punchy high rated bass और flat music के लिए perfectly balanced sound ये neckband डेलिवेर करता है सो बहुत सारे positive reasons है boat rockers 330 और boat rockers 3333 करिंदे का इस neckband की तरह ही और एक neckband है जिसको मैंने करीब एक साल से use किया है और वो है boat rockers 295 version 2 with dual equalizer feature इस neckband का review आप description से check कर सकते है आपके best buy के लिए सो अभी बारी है number one neckband की जो है newly launched realme buds wireless 2 new इस neckband के बारे में ज्यादा details में नहीं कहूंगा क्योंकि ये neckband diesel neckband का ही एक sound updated version है बागी features diesel neckband की तरह ही same है सो जो फर्क है diesel neckband से वो है इसका sound quality में diesel neckband की तरह ही realme buds 2 new neckband भी realme link app के जरीये कस्टमाइज किया जा सकता है sound quality में भी bright bass boost plus और dynamic mode मिल जाता है लेकिन ये neckband dynamic के अलाबा भी bass boost plus mode पे बढ़िया output देता है जो diesel neckband नहीं देता है dynamic mode पे punchy bass, great treble और quality stereo sound रहता है बट bass boost plus mode पे bass rate और भी high मिल जाता है और इसके साथ low triple rate इस neckband को इस mode पे extra bass earphone बनाता है और full volume में loud sound के साथ zero sound leakage और zero sound distortion रहता है तो ये था मेरा top 5 Bluetooth neckband earphones इन earphones के बारे में मैं और 2 point कहूंगा और वो है सिर्फ Petron Tangent Evo और Bolt Audio X1 ear neckband को छोड़के बाकी तीन neckband dual pairing को support करता है और इन पांचों earphones में ही incoming call vibration feature totally missing है इन सभी earphones का complete review आपको इस वीडियो को description से मिल जाएगा और उसके साथ product link भी है तो अगर आप चाहे तो सभी products को यहां से check कर सकते है और जो product आपको पसंद आएगा उसको आप यहां से चाहे तो खरीद भी सकते है सो मिलते हैं अगले वीडियो पे कोई दूसरे और नए product के साथ till then thank you, thanks for watching